Hello students and educators, hope you fine doing well. आज का हमारा टॉपिक है editing in Word document part two. आपको याद होगा पार्ट वन के अंदर हमने चंद चीज़ें पढ़ी थी कि हम कट कॉपी पेस्ट कैसे कर रहे थे, पेस्ट स्पेशल्स कैसे कर रहे होते हैं हमारे पास जो है। इस सारी चीज़ों के अलावा हमने बेसिक कीबोर्ड सेटिंग्स वगैरह इस टाइप की चीज़ें हमने पढ़ी थी। अब इस चैप्टर के आज जो हम पढ़ेंगे इसके अंदर हम मुख्तलिफ़ किस्म की हम चीज़ें पढ़ेंगे, जैसे paragraph marks क्या होते हैं, clipboards क्या होता है, Autocorrect क्या होता है, स्पेलिंग ग्रामेटिकल मिस्टेक्स वगैरह। ये सारी चीज़ें वो हैं कि जो आप काम कर रहे होते हैं तो आती है। Do remember कि ये हमारा वो टॉपिक है जिसके हम एडिटिंग का काम कर रहे हैं कि जब Document क्रिएशन हो रही होती है तो उस वक्त हमें कौन क्या क्या चीज़ें एडिटिंग के लिए दरकार होती हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे कुछ चीज़ों पे आ जाता हूँ। मैंने यहाँ पे कमांड लिखता हूँ equal to R N D S three. उसके बाद मैं कुछ चीज़ें आपको शो करना चाहता हूँ यहाँ पे कि अब ये यहाँ पे मैं एंटर मारूँ। अच्छा, मैं एंटर में भी आपको दो चीज़ें दिखाना बताना चाहता हूँ कि एक हमारे पास होता है सॉफ्ट एंटर और एक होता है हार्ड एंटर। ठीक है, तो आपके पास सॉफ्ट एंटर हार्ड एंटर में फ़र्क क्या होता है कि अगर आप यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं और आप ये देखिएगा, मैं अगर यहाँ पे लाइन मारता हूँ एक नेक्स्ट लाइन पे चला गया, आपको लग रहा है मैं नेक्स्ट लाइन पे चला गया हूँ। ठीक है, और अगर मैं यहाँ पे शिफ्ट एंटर दबाता हूँ, ठीक है, तो इसी के लाइन के साथ मैं नीचे अटैच होके आ गया। अब ये बाज़ार आपको लग रहा है कि भाई ये भी लाइन पर आ गया, ये भी लाइन पर आ गया, बस इसमें स्पेस आ रहा है। दोबारा से देखिएगा हुआ क्या कि अगर मैं यहाँ पे एंड पे जाके शिफ्ट एंटर दबा रहा हूँ, क्या दबा रहा हूँ, शिफ्ट एंटर, तो इसको हम बोलते हैं हार्ड सॉफ्ट रिटर्न। क्या बोलते हैं, सॉफ्ट return. फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे कुछ भी टाइप कर दिया, इसके बाद मैं यहाँ पर आता हूँ, ये भी एक हेडिंग है, उसके बाद मैंने एंटर मारा, क्या मारा, एंटर करा, और मैंने कहा कि word 2019 प्रो वर्जन। तो अब ये आपको एक जैसा लग रहा है, बस इसमें फ़र्क क्या आ रहा है कि इसमें स्पेस लग रही है, इसमें आपके पास स्पेस नहीं लग रही है, अटैच हुआ हुआ है। इसके लिए मैं यहाँ पे काम करता हूँ आपके लिए कि यहाँ पे शो paragraph marks होते हैं, इनको मैं ऑन करता हूँ। तो अगर आप यहाँ पे देखें, आपने यहाँ पे ये काम किया था कि जब आपने यहाँ पे शिफ्ट एंटर मारा या कंट्रोल एंटर आप मार दें तो उसके बाद ये होता है कि ये आप देखिएगा साइन को देखिएगा, ये paragraph marks हैं। paragraph marks को अगर आप यहाँ देखेंगे तो ये मार्क्स होते हैं, इनके मकसद होते हैं। मैं इसके लिए फाइल पे ऑप्शन पे जाता हूँ एंड फाइल पे ऑप्शंस पे जाएं आप, और डिस्प्ले पे जाएं तो डिस्प्ले पे जाने के बाद आपके पास ये निशान आ रहे हैं आपके पास, ठीक है। Paragraph marks, highlighted hidden text आपके पास, स्पेसेस दबाया, टैब कैरेक्टर्स दबाया, ये सारी चीज़ें। तो ये आइकन्स, ये जो निशान होते हैं ये पता चल रहे होते हैं। अगर मैंने यहाँ पे स्पेस बार दबाया तो ये स्पेस पता चल रही है। अगर मैंने यहाँ पे टैब दबाया तो मुझे टैब से पता चल रहा है। अगर मैंने यहाँ पे एंटर मारा तो नेक्स्ट पैराग्राफ पे जाने के लिए एक्स्ट्रा इस्तेमाल होता है एंटर, ठीक है। लोग उससे उसको लाइन समझ रहे होते हैं, ठीक है, ये पैराग्राफ की नहीं है। अगर मैं यहाँ से paragraph marks को हाइड कर लूँ और ऑन करूँ तो मुझे बेसिकली ये पता भी चल सकता है कि किसने किस तरह से काम किया, इसने कहाँ कहाँ पे एंटर मारा है, ठीक है, कहाँ कहाँ पे उसने स्पेस बार दबाया, कहाँ पे उसने टैब दबाया, अगर उसने कहीं टैब दबाया, ठीक है। और तो टैब दबाने के बाद मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो टैब का निशान आ रहा है हमारे पास, क्लियर है। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको टेक्निकली पता होना चाहिए। अच्छा, ये होता क्या है, आ, इसका फ़र्क क्या होगा कि अगर आपने यहाँ पे कंट्रोल के साथ एंटर मार दिया, शिफ्ट के साथ एंटर मार दिया तो ये सॉफ्ट रिटर्न कहलाता है, और अगर आपने एंटर मार लिया तो हार्ड रिटर्न कहलाता है। अब इसमें है क्या चीज़ कि अगर मैं यहाँ पे इसको मैं आगे लेके आता हूँ तो ये पूरा आगे जा रहा है, इंक्रीज इंडेंट डिक्रीज इंडेंट जो आप बाद में हमारे पास जब पैराग्राफ करेंगे जब आएगा हमारे पास। और मैं यहाँ पर आता हूँ और इसको मैं आगे क्लिक करता हूँ तो इससे यही लाइन जा रही है, ठीक है। तो इन शॉर्ट के ये नेस्टेड हो गया है, क्योंकि अगर आप ये paragraph marks को देखें यहाँ पे, आपने आपको मार्क्स से पकड़ लें कि ये अलग है और ये अलग, ये अलग पैराग्राफ है, ये अलग पैराग्राफ है। इसने इसको यहाँ पे नेस्टेड कर दिया, एक ही चीज़ है हमारे पास। अगर आप देखें तो ये एक ही पैराग्राफ है। तो ये फ़र्क है आपके पास के सॉफ्ट जो रिटर्न और हार्ड रिटर्न में फ़र्क क्या होता है, ठीक है। आप कीबोर्ड से कंट्रोल या शिफ्ट के साथ एंटर दबा देंगे तो ये सॉफ्ट रिटर्न है, और अगर आप सिर्फ खाली एंटर दबाएंगे तो ये हार्ड रिटर्न कहलाता है, जिसका मकसद वर्ड के अंदर पैराग्राफ चेंज करना भी है, जो कि आपको मैंने टेक्निकली दिखा दिया है कि paragraph marks की वजह से आपको पता चल रहा होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस तरह से आप अपने कोलीग्स की, अपने स्टूडेंट्स की चीज़ें चेक कर सकते हैं कि उन्होंने कैसे काम करा हुआ है, ठीक है। तो नीट एंड क्लीन काम भी कर सकते हैं आप अपने पास। आप अब पता चला आप इसको आगे कर रहे हैं, ये पूरा आगे हो रहा है, एक लाइन आगे करने की, वो नेस्टेड हुआ हमारे पास, क्लियर है। तो ये था हमारे पास soft return and hard return का। इसके अलावा हमारे पास paragraph marks थे। पैराग्राफ्स के मार्क्स के ऑप्शंस जो थे, अगर आपको नहीं पता कि क्या है, आप काम करते रहेंगे तो आइडिया हो जाएगा। अगर नहीं आइडिया तो आप यहाँ पे चलें फाइल में ऑप्शन में जाके और आप डिस्प्ले में जाएं तो ये सारे मार्क्स आपको नज़र आ रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास जो है चीज़ें हमें जो देखनी है वो क्या है कि कॉपी पेस्ट हमने लास्ट टाइम करा था, ठीक है। मैं यहाँ से मार्क्स को बंद करता हूँ।
और मार्क्स को बंद करने के बाद मैं सिंपल यहाँ पे एक control C control V copy paste करता हूँ। कॉपी करा मैंने और मैं शॉर्टकट की से भी पेस्ट कर सकता हूँ, कंट्रोल वी पेस्ट। मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट करा। अच्छा, मैं यहाँ पे clipboard खोलता हूँ। क्या खोलता हूँ? Clipboard. Clipboard खोलने से clipboard पेन खुल जाएगा। अच्छा, मैं एक और कॉपी बनाता हूँ। मैं जानबूझ कर इसका कलर जो है ना वो रेड कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे इसको भी कंट्रोल सी करता हूँ और यहाँ पे जाके कंट्रोल we करता हूँ। आप ये देखिए कि करंटली Document में जितनी भी मैंने कॉपियाँ बनाई हैं वो clipboard में हिस्ट्री के तौर पे आ रही हैं। और मैं clipboard में ये फ़ायदा होता है, मैं यहाँ पे दो तीन हेडिंग्स को कलर कर लेता हूँ। Clipboard में फ़ायदा ये होता है कि मैं जितनी भी कॉपियाँ बनाता हूँ Document के अंदर वो clipboard में मौजूद है। जब तक मैं क्लियर ऑल यहाँ से ना कर दूँ या Document प्रॉम्प्ट करते जब क्लोज करते वक्त आपने देखा होगा कि अक्सर मैसेज आता है do you want to clear your clipboard area, तो clipboard एरिया यही होता है जो आपने कॉपी करी होती है। ये इतनी ज़बरदस्त चीज़ है कि ये इंटायर Document में काम करता है। अगर आप कहीं भी चलें और आप किसी भी पेज के ऊपर हैं और आप इन तीनों में से कोई चीज़ जाना लेके आना चाह रहे हैं तो आप नहीं चाहते कि उस पेज पर जाऊँ, ये पेज नंबर वन पर फॉर एग्जांपल ये पेज फाइव पर, ये पेज एट पर, तो आप स्क्रॉल करके नहीं ढूंढेंगे। आपको जो चीज़ बार बार रिपीट कर चाहिए तो वो आप यहाँ पे इसको जाएँ और पेस्ट कर दें। इसका एक और फ़ायदा भी है कि अगर आप किसी और एप्लीकेशन के अंदर हैं, हमारे पास फॉर एग्जांपल मैं पावर पॉइंट के अंदर हूँ, ये अक्रॉस द ऑफिस काम करता है। मैं पावर पॉइंट में हूँ, ठीक है, और मैं clipboard पे जाता हूँ तो ये देखिएगा मैंने वर्ड में कॉपी करा था, यहाँ नज़र आ रहा है। तो वो जो clipboard में आप जो कॉपी बनाते हैं वो इंटायर एम एस ऑफिस के अंदर ये कॉपी जो होती है वो काम कर होती है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि आप यहाँ से कंट्रोल सी कंट्रोल वी करने से अच्छा clipboard में जाके पेस्ट कर लें और मल्टीपल चीज़ें जो वर्ड में काम कर रहा है पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन के लिए वो काम में चाहिए तो आप लेकर आ सकते हैं। फीचर है, इस्तेमाल करना चाहें आप कर सकते हैं, आपके ऊपर है, ठीक है। तो ये तो था हमारे पास clipboard का एरिया। और मैं दोबारा से यहाँ पे जाता हूँ कि clipboard विद इन Document में इस्तेमाल कर सकते हैं और ऑफिस की अदर एप्लीकेशन वर्ड और एक्सेल और पावर पॉइंट में आप कहीं भी, भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ से क्लियर ऑल कर देता हूँ। Clipboard के अलावा हमारे पास जो एक ऑप्शन है वो है हमारे पास जो है Autocorrect का, ठीक है। Autocorrect क्या होता है कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिखा सी और जैसे ही मैंने सी लिखा, ब्रैकेट लगाया पहले और सी लिखा और ब्रैकेट बंद किया तो ये ऑटोमेटिकली मार्क आ गया। तो ये Autocorrect है। Autocorrect ये होता है कि आप कोई भी वर्ड टाइप करते हैं तो ऑटोमेटिकली वर्ड टाइप हो जाता है या कोई सिंबल टाइप हो जाता है, ठीक है। तो ये Autocorrect बनाते हैं आप। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि यार मैं ए एल एस लिखूँ तो alshafiq आ जाए, ठीक है। तो आपको ये बनाना पड़ेगा। तो फाइल में आप ऑप्शन पे जाएँ, ठीक है, प्रूफिंग के अंदर आपके पास यहाँ पे आएगा auto correct. Auto correct option पे जाएं अब, यहाँ पे लिस्ट आ रही है कि भाई ये टाइप करते तो ये आ रहा होता है, ये आ रहा होता है, ये ऑटोमेटिकली आ रहा होता है, ऑटोमेटिकली कैपिटलाइज हो जाता है। आप देखते हैं कि वर्ड लिखते हैं और कैपिटलाइज हो जाता है एकदम से, तो वो ऐसे होता है क्योंकि यहाँ पे ये दिया हुआ है। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो अक्सर अगर आप वर्ड एक्सपर्ट का पेपर करना चाहते हैं, मॉस का वर्ड एक्सपर्ट का पेपर होता है, तो उसके अंदर इस तरह की चीज़ें पूछी जाती हैं। अच्छा, मैं फॉर एग्जांपल यहाँ से कहता हूँ ए एल एस को टाइप करें जब, तो अल शफीक आगे लिखा हुआ, मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ और यहाँ पे ओके करता हूँ और यहाँ पे ओके करता हूँ। ठीक है, फिर मैं जाता हूँ, अच्छा हमारे पास तो हमने ये मिस्टेक करी, वहाँ से हटाया ही नहीं था, आपने एंटर करें। तो ये मैं इसको बेसिकली कैपिटल में स्मॉल में लिखा हुआ था, आप इसको जो भी करना चाहें वो आप कर सकते हैं। ये देखिएगा, अगर मैंने इसको कैप्स में लिखा तो ये आ रहा है हमारे पास के ये चीज़ें। ठीक है, तो ये ए एल एस लिखता हूँ, इन शॉर्ट केस सेंसिटिव हुआ है। ठीक है, आपने देखा कि पहले क्यों नहीं है, तो मैं स्मॉल में लिखा था क्योंकि मैंने वहाँ पे लिखा था कि जब कैपिटल ए से लिखो और एल एस लिखो तो ये आ जाए। अब मैं कुछ और भी बना के देखता हूँ। हम कहते हैं कि यहाँ से आ जाए फाइल में ऑप्शन प्रूफिंग ऑटो करेक्ट, और मैं यहाँ पे कहता हूँ कि आप करें के एच आई। ठीक है, आप यहाँ से लिखते हैं Karachi at okay okay K H I enter. ठीक है, तो ये हमारे पास आ गया। तो स्पेल नहीं थी तो स्पेलिंग मिस्टेक्स में गलती होनी चाहिए, वरना आते रहेगा। इससे मुझे फ़ायदा ये होता है कि देखें कि अगर मैं कहीं पे मौजूद हूँ, ये तो एक मैंने वो आप चाहें तो पूरी पूरी लाइन लिख दें, जैसे मैंने कहा A L S Alshafiq institute of I T and corporate training, तो अगर आप वो पूरा जाके वहाँ पे टाइप कर लेंगे, फाइल में जाएंगे और ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद आप ऑटो करेक्ट में यहाँ पे जो वर्ड है वो टाइप करना चाहते हैं उसके रिप्लेस में पूरा जुमला भी लिख सकते हैं, ये आपके ऊपर है, ये ऑटो करेक्ट भी आप कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाते हैं। अच्छा, आपके अलावा यहाँ पे आप देखिएगा यहाँ पे मिस्टेक्स आ रही हैं, जो रेड लाइंस होती हैं वही आ रही है। इसके अलावा हमारे पास स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं, मैंने कुछ वर्ड्स लिखे हैं यहाँ पे और मैं यहाँ पे इसके ऊपर कुछ चीज़ें और भी करता हूँ। फॉर एग्जांपल मैंने कहा कि यहाँ पे आप देखिएगा कुछ चीज़ें आ गई हैं, ये रेड है और ये ब्लू है। तो रेड जो होती है वो अक्सर आप देखिएगा कि वो होती है हमारे पास grammatical mistake, oh sorry spelling mistake. और जो ब्लू जो पहले ग्रीन आती थी पिछले वर्जन्स के अंदर, तो वो आपके पास जो है ग्रामेटिकल मिस्टेक्स हैं। तो अगर मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करूँ तो ये सजेशन दे रहा है मुझे, ठीक है, ये बता रहा है कि कांट। बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है कि आप जब काम करो तो वैसे तो ये रिव्यू जब हम करें तो उसमें आ रहा होता है, आप राइट क्लिक करके सजेशन आ रही है हमारे पास। आप कराची पे चाहें तो कराची की भी सजेशन आ रही है कि कराची जो प्रॉपर नाम जो वो ये है लिखा हुआ है स्पेल, ठीक है। तो स्पेल सही था लेकिन क्योंकि कैपिटलाइज प्लेस है तो पहला वर्ड उसका पहला करेक्टर कैपिटलाइज होता है तो उसने ये सजेस्ट करा आपको, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ें देखिए आपके पास बता रहा होता है कि ये भाई ये प्लेस है तो उसका नाम ऐसे आता है। तो अगर आपको इंग्लिश अच्छी आती है, नहीं आती तो अच्छी कर ले। मैंने तो काफ़ी चीज़ें इंप्रूव करी हैं अपनी MS Word की मदद से, और MS Word के अंदर बहुत सारी चीज़ें नई नई आ गई जो प्रूफिंग के हिसाब से बहुत ज़बरदस्त हैं। अच्छा, इसमें चीज़ें इंपॉर्टेंट इसलिए भी हैं कि आप यहाँ पे चलें, आपने जानबूझ के बनाया, आपका असल ऑप्शन जो होता है वो अगर आप जाएँ यहाँ पे व्यू में तो स्पेलिंग और ग्रामेटिकल मिस्टेक होता है। यहाँ पे मैं ही क्लिक करता हूँ हेडर, तो अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये मुझे सजेशन दे रहा है। अगर मैं स्पेलिंग ग्रामेटिकल मिस्टेक पे चलाऊँ तो ये मुझे यहाँ पे Document का बता रहा है कि भाई ये हेडर आ रहा है, इसने पहले इसको देखा, आपको चेंज करना है, इग्नोर करना है तो इग्नोर कर लें, चेंज करना है चेंज कर लें, किसके साथ चेंज करना चाहते हैं, आपने कहा ये सही है हेडर चेंज, फिर वो आगे मूव कर गया। तो इस तरह से आपके पास क्या है कि अगर आप पूरे Document के अंदर स्पेलिंग मिस्टेक बहुत ज़्यादा हैं और आप यूँ लाइन लाइन चेक करके करना चाह रहे हैं, पढ़ना चाह रहे हैं तो मुश्किल है। अब वो दस लाइनों के चक्कर में दस पेज पढ़ रहे हैं, दस सॉरी दस वर्ड थे, दस वर्ड के चक्कर में दस पेज पढ़ रहे हैं स्क्रॉल करके, तो बजाय वो पेज पढ़ने के आप यहाँ से एफ सेवन दबा दें या स्पेलिंग और ग्रामेटिकल मिस्टेक के ऊपर चले जाइए। क्लियर है? तो ये है कि ये चीज़ें कॉमन है। अगर आप बहुत हेजिटेट होते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि आपने यहाँ पे लिखा, ठीक है, अब मैंने नाम लिखा अरम, अब ये नाम मुस्लिम में, अब ये रोमन वर्ड है, ठीक है, रोमन वर्ड डिक्शनरी में नहीं होते, लेकिन आप उनको ऐड करवा सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे जाएँ तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे स्पेलिंग दे रहा है कि ये भाई अरम ये आ रहा है, तो मैंने कहा नहीं नाम तो मैंने सही लिखा अरम, ये स्पेलिंग है, मैं इसको डिक्शनरी में ऐड करवा सकता हूँ। तो मैं इसको यहाँ पे जाता हूँ और राइट क्लिक करके ऐड टू डिक्शनरी करवा देता हूँ।
तो अभी क्या होगा कि ये मेरे पास इसमें ऐड हो गया है, ठीक है, ये सारी चीज़ें मेरे पास इसमें ऐड हो गई हैं। तो इसके मुतालिक वैसे मैं आपको बहुत सारी चीज़ें इसमें इंशाल्लाह कराऊंगा। अगर आप एक्सपर्ट की ट्रेनिंग हम इंशाल्लाह लॉन्च करेंगे तो उसके अंदर मैं आपको लैंग्वेजेस के डिक्शनरी को ऐड करना, उसके हिसाब से सेटिंग्स वेटिंग्स करना, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। तो ये हम क्योंकि बेसिक इंटरमीडिएट सेटिंग्स कर रहे हैं तो उसके अंदर हम वो चीज़ें कर रहे हैं जो आपके इस्तेमाल में आती हैं, क्लियर है। तो इसके अलावा ये आप, आप देखिएगा अभी भी आपने Document को कंस्ट्रक्ट करना स्टार्ट नहीं किया है, ठीक है, आपने अभी तक, अ, कंस्ट्रक्ट करना, उसको फॉर्मेटिंग करना स्टार्ट नहीं किया, अभी तक आप सिर्फ हैंडलिंग कर रहे हो। अब, अब नेक्स्ट क्लास से इस, इस उसमें आप चलाएंगे फेज़ में कि जहाँ पे आप फॉर्मेटिंग, पैराग्राफिंग, स्टाइलिंग टाइप की चीज़ें, ग्राफिक एलिमेंट्स पे काम कर रहे होंगे, ठीक है। Thank you.